वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट के अंदर आज की वीडियो के अंदर मैं आपको सर्च के ऊपर काम करना बताऊंगा। यानी कि यहाँ पे हम आईडी टाइप करेंगे और जैसे ही सर्च के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी डेटा हमने डेटाबेस के अंदर स्टोर कराया है वो एज इट इज़ डेटा वो आईडी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे फेच करा करके देख सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपको मॉडिफाई कराना है, डिलीट कराना है तो कौन से रिकॉर्ड को कराना है, पहले आपको उसे सर्च करना पड़ेगा। जब आपके पास सारे रिकॉर्ड आ जाएंगे तो ही आप उसके अंदर कुछ चेंजेस कर पाओगे या फिर उसे डिलीट कर पाओगे। डेट्स वाई सर्च का कॉन्सेप्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेक श्योर आप इसको प्रॉपरली यहाँ पे समझ के रखें। अगर आपने इस सीरीज़ को अब तक फॉलो अप नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑल राइट, सर्च कराने के लिए यहाँ पे कुछ मॉड्यूल्स हैं, यानी कि पार्ट बाय पार्ट हमें चलना पड़ेगा। पहला स्टेप हमारे पास यहाँ पे क्या कहता है कि जब भी यहाँ पे आईडी टाइप हो और इसके ऊपर क्लिक हो तो ये डेटा हमारे पास यहाँ पे विजिबल हो जाए। तो इसका एक पार्ट तो ये बनेगा कि यहाँ पे टाइप होते ही और बटन पे क्लिक होते ही यहाँ से इस फील्ड में जो भी टाइप किया गया है वो डेटाबेस में मैच कराए और इस पेज तक लेकर के आए। अब जब मैं पेज की बात कर रहा हूँ तो मेरा मतलब इन फील्ड से नहीं है, वो इस पेज के ऊपर आकर के दिखेगा। दूसरे स्टेप में हम यहाँ पे क्या करेंगे कि उसे जो इस पेज के ऊपर डेटा फेच होकर के आ चुका है डेटाबेस से, उसे इन फील्ड्स के अंदर प्रिंट करा करके दिखा देंगे और इस तरीके से सर्च का कॉन्सेप्ट हमारा काम करता है। तो without wasting any time directly हम लोग जंप करते हैं प्रैक्टिकल के ऊपर और देखते हैं कैसे हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा कोड है जो हमने लास्ट काम किया था। थोड़ा सा यहाँ पे जूम कर लेते हैं। एक चीज़ आपको मैं बता दूं, मेरे डेटाबेस में कुछ प्रॉब्लम था तो मैंने यहाँ पे नए एंट्रीज को पास किया है। जो आपने किया हो पिछला काम आप अपने अकॉर्डिंग करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे आते हैं और हमारे सर्च के बटन के ऊपर आते हैं। आप यहाँ पे देखोगे एक बटन मैंने यहाँ पे क्रिएट कर रखा है, input type equals to submit, value equals to search. ये मेरा सर्च बटन है। अब यहाँ पे इसका नेम छूटा हुआ है खाली। सेव वाले के ऊपर आप देख सकते हो एक नेम हमने प्रोवाइड किया हुआ है। सेम हमें सर्च का भी नाम प्रोवाइड करना है, तो मैंने यहाँ पे कहा सर्च डेटा। ध्यान दे यहाँ पे स्पेस नहीं आएगा, अंडरस्कोर का यूज़ कर सकते हो, बट मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया और डायरेक्टली यहाँ पे टाइप कर दिया। यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये जो मेरा बटन है इसका नाम हो गया सर्च डेटा। अब मैं क्या कहता हूँ, जब भी सर्च डेटा पे क्लिक हो तो जो भी यहाँ पे वन टू थ्री फोर जो भी टाइप किया हुआ है वो रिकॉर्ड इस पेज के ऊपर आ जाए। तो इस चीज़ के लिए हम क्या करेंगे, बटन का नाम हमने एलोकेट कर दिया सर्च डेटा। जिस तरीके से हमने यहाँ पे सेव के लिए काम किया है, सिमिलरली यहाँ पे नीचे आते हैं, एंटर मैंने प्रेस किया, पीएचपी को स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और यहाँ पे आकर के पीएचपी को बंद करेंगे। अब इसके बीच में आकर के मैं इसको कहता हूँ इफ़ सेम काम, तो मैं एक काम करता हूँ ऊपर से ही कॉपी कर लेते हैं। ये जो हमने इस सेट किया था ना कि अगर बटन सेट होता है यानी कि बटन के ऊपर क्लिक होता है तो क्या कर, अगर पोस्ट मेथड की हेल्प से ये वाला बटन सेट होता है, क्लिक होता है या प्रेस होता है, कौन सा बटन, सर्च डेटा जिसका नाम है, तो यहाँ से कॉपी करके मैंने पेस्ट कर दिया। पोस्ट मेथड की हेल्प से सर्च डेटा नाम का बटन अगर क्लिक होता है तो क्या करना है, ऑब्वियसली हमें डेटा को फेच कराना है डेटाबेस से और सर्च करके लेकर के आना है। अब ये कैसे होगा, जब मैंने आपको डेटा को डेटाबेस में भेजना बताया तो हमने क्या किया, हर एक फील्ड के जो नाम है वो एलोकेट किए और बटन के ऊपर क्लिक होने पे जो भी उस फील्ड के नाम के अंदर हमने टाइप किया है वो स्टोर करा दिया। अब यहाँ पे सर्च पे क्लिक करने पे क्या करना है, जो इस जगह पे टाइप हुआ है उसे सर्च करना है, यानी कि ये मेरा पहला वाला टेक्स्ट फील्ड सर्च आईडी। ऊपर आते हैं अपने डिज़ाइन पे, ये रहा जो हमने बना रखा है, आप देख सकते हो input type equals to text, name खाली छोड़ा हुआ है, प्लेस होल्डर में लगा हुआ है सर्च, यानी कि यही वाला है। इस फील्ड का भी एक नाम देना पड़ेगा, तो मैंने इसको कह दिया सर्च। अब इसका क्या मतलब बनता है, इसका नाम हो गया सर्च, तो जो भी सर्च में है उसको गेट करके नीचे लाऊंगा, जैसे इंसर्ट करने के टाइम पे हमने सीखा था। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, नीचे आकर के मैंने कहा जब भी इस बटन के ऊपर क्लिक होता है तो क्या कर, मैंने स्पेसिफाई किया डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट मेथड की हेल्प से उस सर्च के डेटा को यहाँ ले आ, वो अभी HTML के फॉर्म में ऊपर पड़ा है, उसे इस जगह पे ले आ। ये सर्च कहाँ से आया, ये जो अभी अभी इनपुट टाइप के अंदर हमने यहाँ पे टाइप किया ये वाला। अगर आपने नेम कुछ और दे रखा है तो आप यहाँ पे भी कुछ और करोगे। लास्ट में आ जाएगा सेमीकोलन। अब इतना कुछ बार बार ना लिखना पड़े इसलिए इसको एक वेरिएबल में डाल देते हैं। तो अब इसको मैंने दिया यहाँ पे सर्च नाम का वेरिएबल, आपको जो रखना हो वो करे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब जो ऊपर हमने टाइप किया है सर्च करने के लिए, बटन पे क्लिक होते ही वो नीचे आ गया पीएचपी के अंदर इस जगह पे, और बाद में चला गया वो सर्च नेम के वेरिएबल के अंदर। अगर आपने वहाँ पे आईडी वन लिखा है तो इसके पास वन आ गया, टू लिखा है तो टू आ गया, जो भी आपने टाइप किया है ये यहाँ पे अपने पास बुला लेगा with the help of post method. अब जब ये इस डेटा को अपने पास बुला लेगा, लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, मैंने यहाँ पे वन लिखा, सर्च पे क्लिक किया तो यहाँ से डेटा आ गया पीएचपी के पास। अब क्या काम करना है, अब मुझे मैच करना है जो बंदा इस जगह पे लिख रहा है क्या वो मेरे डेटाबेस के अंदर है या नहीं है। तो अब हमें मैच करना है। डेटा मैच का कोड करने से पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty time server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑल राइट, सो मैं यहाँ पे आ गया अपने कोड के अंदर और इसके बाद हमने यहाँ पे टाइप किया कि भाई एक क्वेरी चला। तो मैंने एक वेरिएबल बना लिया डॉलर क्वेरी। अब इस क्वेरी की जगह कुछ और लिख लो, बाद में नीचे भी उसको रिप्लेस कर लेना अपने अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पे क्वेरी चला रहा हूँ तो क्वेरी नाम का एक वेरिएबल मैंने बना लिया। अब इसके बीच में आकर के मैं टाइप कर रहा हूँ, क्वेरी को कैपिटल में टाइप करो, स्मॉल में टाइप करो, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो MySQL का पार्ट है। मैं यहाँ पे कहता हूँ सेलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब है ऑल, यानी कि भाई सारा कुछ सेलेक्ट कर ले। कहाँ से सेलेक्ट कर ले, सेलेक्ट ऑल फ्रॉम, फ्रॉम के बाद आपको लिखना है अपने टेबल का नाम। मैंने यहाँ पे फॉर्म दे रखा है, अगर आपने कुछ और दे रखा है तो आप वो रखोगे। ध्यान दो, बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं, जब मैं टेबल का नाम फॉर्म रख देता हूँ तो वो फ्रॉम और फॉर्म में मिस्टेक करते हैं। सेलेक्ट ऑल फ्रॉम सभी को लिखना है एज इट इज़ और इस जगह पे आपके टेबल का नाम लिखना है। तो मैंने कह दिया select all from form, form नाम के टेबल में से सारा डेटा सेलेक्ट कर ले। अगर ये क्वेरी लगा दूंगा तो सारे एम्प्लॉय का डेटा फैच हो जाएगा और सेलेक्ट हो जाएगा, वो नहीं करना। मुझे किसका डेटा सेलेक्ट करना है जो स्पेसिफिकली यहाँ पे टाइप हो रहा है, जिसको हमने स्टोर करा लिया है इसके अंदर। तो इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ, सेलेक्ट ऑल फ्रॉम टेबल का नाम वेयर, जहाँ पे, अब ये मैंने कैपिटल लिखा है, बाकी स्मॉल लिखा है, कोई चक्कर नहीं है, सारा कैपिटल कर लेना। जहाँ पे क्या हो, मैंने कहा आईडी, आईडी कौन सी हो, ID equals to single quote. ध्यान दो अंदर सिंगल कोट यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे सर्च को पेस्ट कर दो। अब इसका मीनिंग समझते हैं। मैंने कहा सेलेक्ट ऑल फ्रॉम हमारे टेबल का नाम, फॉर्म नाम के टेबल से सारे डेटा को बुला अपने पास।
किसके डेटा को, जिसकी आईडी ये हो। अब ये जो आईडी है ना, ये हमारे फील्ड का नाम है। तो अगर आपने यहाँ पे आईडी की जगह पे कुछ और लिखा है तो वो एज इट इज़ कैपिटल है तो कैपिटल, स्मॉल है तो स्मॉल, वो एज इट इज़ आप यहाँ लिखोगे। मैंने कहा जिसकी आईडी ये है। अब ये कहाँ से आया, वो ये रहा सर्च के अंदर जो बंदा बता रहा है। ये कहाँ से आया, ऊपर HTML के डिज़ाइन के अंदर से आया हमारे पास, जो भी यूज़र टाइप कर रहा है। तो ग्राफिकली अगर हम इसको समझे तो यहाँ पे जो भी टाइप होगा और क्लिक होगा वो सारा डेटा सर्च करने के लिए मैं इसको कह रहा हूँ। ये मीनिंग बनता है अब तक हमारे कोड का। अब इतना लिख देने से ये क्वेरी नहीं चलती, अब तक आप समझ चुके हो कि इसको एग्जीक्यूट कराना पड़ेगा। तो डेटा नाम के वेरिएबल के अंदर मैंने इसको कहा MySQLi underscore query, ध्यान दे MySQLi रहेगा, इसको दो पैरामीटर्स चाहिए होंगे। पहला होगा आपका डॉलर कॉन, जैसे कि हमने इंसर्ट वाले में सीखा कनेक्शन फाइल। दूसरा होगा आपका डॉलर क्वेरी, जो भी आपने इस जगह पर लिखा है उसको कॉपी करो, यहाँ आकर के उसको पेस्ट करो और लास्ट में आ जाएगा हमारे पास सेमीकोलन। अब इससे क्या होगा, ये क्वेरी एग्जीक्यूट हुआ है या नहीं हुआ है ये डेटा को मालूम है। अब क्वेरी को एग्जीक्यूट होने के बाद सारा डेटा तो मंगा लिया, लेकिन अलग-अलग वेरिएबल में तो स्टोर करूंगा नहीं, तो इसके लिए एक एरे बना लिया, dollar result equals to MySQLi underscore fetch underscore associative. मैंने कहा भाई डेटा को फेच करा, क्वेरी तो चल गई, अब डेटा को फेच करा ले। जो भी आपने ऊपर यहाँ पे वेरिएबल बना रखा है वो इसको पास कर दो, लास्ट में आकर के सेमीकोलन लगा दो, ठीक है। तो अब रिजल्ट नाम के वेरिएबल में सारा का सारा डेटा एरे के फॉर्मेट में स्टोर हो गया, यानी कि रिजल्ट स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आईडी ये वो सारा कुछ हमने यहाँ पे मंगा लिया है। अब इसको प्रिंट करा के देखते हैं। तो मैंने एक वेरिएबल ले लिया dollar name equals to dollar underscore result, not underscore, direct यहाँ पे लिखेंगे रिजल्ट, और क्योंकि वो एक एरे है तो हमें देना पड़ेगा स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है। ये रिजल्ट कहाँ से आया, जो भी ऊपर लिखा है। ये लाइन क्या कर रहा है, देखो ऊपर तक क्या हुआ है, क्वेरी एग्जीक्यूट हुई, जो सर्च करना है वो सर्च हुआ, क्वेरी हमारा चला दिया गया। अब वो जो डेटा है वो डेटाबेस से फॉर्म पे मंगाना है, बहुत सारा डेटा है एक पर्सन का, आईडी को अलग स्टोर नहीं कर सकता, इसको अलग स्टोर नहीं कर सकता, इसको अलग स्टोर नहीं कर सकता, राइट। स्टोर करने के केस में ठीक है, पेज पे बुलाने में इतने वेरिएबल्स कॉम्प्लिकेटेड होंगे, तो उसे एरे में डाल दिया और यहाँ पे उसको एरे के फॉर्मेट में रिजल्ट के अंदर स्टोर करा दिया। नीचे आकर के मैं क्या कहता हूँ, ये जो मेरा E M P underscore name है ना, यहाँ पे आकर के मैंने कहा E M P underscore name, इसको बाहर निकाल एरे से और नेम नाम के वेरिएबल में स्टोर कर दे, और ये आपका सिंगल कोट के अंदर रहेगा, ठीक है। अब मैं चाहूँ तो नेम को प्रिंट कर सकता हूँ, तो मैंने कहा डॉलर नॉट डॉलर, यहाँ पे मैंने कहा इको कर, किसको इको कर, डॉलर नेम नाम के वेरिएबल को। इतना कह करके अगर हम यहाँ पे आते हैं, ऊपर से हैश हटा करके एंटर प्रेस किया, यहाँ पे आकर के वन टाइप किया, सर्च पे क्लिक किया, तो आप देखोगे ये यहाँ पे इस जगह पे Cyber Warriors आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे टू पे क्लिक करता हूँ, सर्च करता हूँ, तो लिख करके आता है केशव शर्मा। अगर मैं आपको यहाँ जा करके दिखाऊँ तो दो नंबर पे केशव है, तीन नंबर पे अंकिता है। इस जगह पे आकर के मैंने इसको प्रोवाइड किया थ्री, सर्च पे क्लिक किया तो अंकिता। आप देख सकते हो कि डेटा हमारा डेटाबेस से पेज के ऊपर आ चुका है। फॉर्म के ऊपर लेकर के आना है, जो कि मैंने आपको पहले भी कहा, मॉड्यूल बाय मॉड्यूल हम इसको करते चलेंगे। जिस तरीके से मैंने यहाँ पे नेम को अलग किया है, हम सारे डेटा को अलग कर सकते हैं। इसके आगे का काम हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर अप करेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको सर्च का कॉन्सेप्ट कुछ हद तक समझ में आ चुका होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.